गुड बार्निंग स्टुडेंट, वेलकम इन यो क्लास, इस इंगिश ग्रामर एंड कमपोजिचन भूक एंड वी आर ओन आवर फर्स चैप्टर, दा सेंटेंस, और बच्चो हम इस चैप्टर को पढ़ चुके हैं, तो इस चैप्टर में हमने पढ़ा था कि a group of words that make complete sense is called a sentence, यानि की सब्दों का ऐसा समूँ, जिससे कोई सार्थक अर्थ निकले, वो sentence कहलाता है, और जो sentence है, a always begins with a capital letter and ends with a full stop, यानि की जो एक sentence है, वो हमेशा capital letter से start होता है, और जो end होता है, वो full stop से start होता है, और वच्चो हमने जो है, अपने जो sentence है, उनको भी frame किया था, उनको भी बनाया था, और ये था हमारा book exercise, जिसमें हमने punctuation यूज किया था, पंचुएट करके sentence को लिखा था, और हमने जो है matching भी की थी, और ये fill up किये थे, तो इसी के साथ जो था हमारा ये जो chapter है, ये हमारा first chapter जो है complete हो गया था, तो बच्चों, अब हम जो second chapter जब start करेंगे, तो उससे पहले हमें अपने इस chapter का एक revision test देना होगा, तो कल जो है आपको अपने जो पुराना जो ये है, इसका सब रीट करके, कल आपका test है, तो कल आपकी preparation के लिए preparation test की होगी, तो tomorrow will be your test, also better good bye